अब यहाँ पर एक अंकल रोड के साड में चलके जा रहे थे तब भी पीछे से एक ओटो वाला आता है और उस अंकल को पीछे से हीट करके गिरा देता है दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि सवारी के चकर में उन ओटो वाले का ध्यान रोड पर तो रहता ही नहीं है और यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ लेकिन वो तो शुक्र है कि यहाँ पर ओटो की स्पीड कम थी वरना बीचारे अंकल के तो लेने के देने पर जाते आईनो सभी ओटो वाले एक जैसे नहीं होते लेकिन कुछ ओटो वाले इतने ड्रेश ट्राइविंग करते हैं कि उनसे बेतर है कि पेदल ही चले जाए